ज्ञानवापी मामले में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उस पूरे ढांचे का वैज्ञानिक और गहराई से अध्ययन करके अपनी रिपोर्ट कोर्ट को सौंप दी गई। उन्होंने वहाँ से सारे प्रमाण भी इकट्ठा किए और उन सब का अध्ययन करके वह इस निर्णय पर पहुँचे हैं कि एक मंदिर को तोड़ करके उसके ऊपर ये मस्जिद बनाई गई थी। उस मंदिर का एक हिस्सा, खास तौर पे वेस्टर्न वॉल, ये तो मंदिर की ही इस्तेमाल कर ली गई है मस्जिद बनाने में, और पुराने मंदिर के पिलर्स और बाकी चीज़ों को उस मस्जिद के बनाने में और उसके सहन में खर्च किया गया है। वहाँ पर जो वज़ू खाने में शिवलिंग मिलता है, उससे भी ये साबित होता है कि ये जगह मस्जिद नहीं हो सकती, यह जगह तो मंदिर है। जो इंस्क्रिप्शंस मिले हैं उसमें जनार्दन, रुद्र, उमेश्वर ऐसे नाम हैं। ये सब बात इस बात को प्रमाणित करते हैं कि उस स्थान की प्रकृति अभी भी एक मंदिर की है। जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है 1991 का, वो कहता है कि जिस धार्मिक स्थान की जो प्रकृति होगी वो बदली नहीं जाएगी। मैं समझता हूं कि हम ये साबित कर सके हैं ASI report के द्वारा कि उस स्थान की प्रकृति मस्जिद की नहीं, अभी भी एक मंदिर की है। विश्व हिंदू परिषद यह मांग करती है, एक, हिंदू समाज को, जिसको वजू खाना कहा जाता था, उस जगह पर स्थापित शिवलिंग की सेवा और पूजा की अनुमति दी जाए। दूसरा, हम इंतजामिया कमेटी से भी आग्रह करते हैं कि सब प्रमाण सामने आने के बाद अब यह अच्छा होगा कि वह स्वयं इस बात को कहें कि वह इस मस्जिद को किसी दूसरे स्थान पर, उपयुक्त स्थान पर आदरपूर्वक स्थानांतरित करने के लिए तैयार हैं और यह जगह हिंदुओं को सौंप देंगे। यदि वह ऐसा करते हैं तो उससे भारत के दोनों समुदायों के बीच में एक सद्भावना का निर्माण होगा, शांति का निर्माण होगा और मस्जिद भी अपने विस्थापित स्थान पर आदरपूर्वक रह सकेगी। इसके लिए हम आगे के समय में प्रतीक्षा करेंगे।